तीसरे चरण के दौरान 11 राजियों में वोटिंग हो अलग-अलग राजियों में अलग-अलग मुद्धों पर जनतर ने मतदान किया आपको पहले बिहार का हाल दिखाता हूँ जहां तीसरे चरण में 4 सीटों के लिए वोटिंग हो बिहार से एक ग्राउंड रिपोर्ट करेंगे वहीं है जन्यारपुर ने वाचन आयोग है जिसका काम अच्छा रहा उसको बोट करेंगे कई किये हैं लोग देशे की एंपी का चुनाव है तो राष्टे मुद्धा ही प्राइमिरी रहता है लोकल मुद्धा तो विधाय की चुनाब में या फिर मुख्या सिटिंग एंपी है उनसे बिल्कुल भी खुस नहीं है मजबूरी बस मुद्धी जी के नाम पर ही बोटिंग हुआ है हम लोग सारे युवा जो हैं इस बार संकल्पित हैं बदलाव के लिए क्योंकि हमने फिछला दस वर्सों का कारकाल देखा है जिस विश्वास के साथ हम वने मजदी जी को चुना था उस विश्वास ले खड़ी नहीं उतर रहे है जो मुद्ध था हमारा विकास है जो कि हमारे माननी प्रदवनमंत्री जी द्वाड़ इतने विश्वास काड़ी किये गये हैं खास के हमारे तरब जो रोड से लेके लेक्ट सिटी तक और खास कर जो गरीब तबके से जो लोग आते जिनको पांस लाग का जो आयसमान काड की कैंडिडेट कौन है इससे फरक नहीं पड़ता नरेंदर मूदी के चहरे पर وोट डाल रहा है या लोग ये भी कह रहे हैं कि जो सांसद हैं उनसे नाराज़गी है लेकिन नरेंदर मूदी को जिताना है इसलिए वोट डाल रहा है कई लोग परीवर्टन की भी बात कर रहे हैं लेकिन जो चीजें दिख रही हैं वो आपको ground report दिखा रहा हूँ, ये बिहार में लोग क्या कह रहा है। इसी तरह आज मद्यप्रदेश की आठ सीटों पर vote पड़ा है और MP में कैसे मतदान हुआ, जनता ने किर मुद्दों पर vote डाला। भोपाल से आपको ground report दिखाता हूँ, भोपाल में लोग क्या बोलता है। कि मोदी जी जब से काफी कुछ सुधार हुआ है, और आगे भी उम्मीद करते हैं कि सायद और भी अच्छा सुधार हो गई है। डवलप्मेंट के मुद्ध है, कि डवलप्मेंट अच्छा हो रहा है और आगे और अच्छा हो, बस यही चाहत रहेगी हमारी तो। यानि मद्रप्रदेश में भी कही लोग डवलप्मेंट को मुद्धा मान कर वोट करते दिखे हैं। कईयों को लग रहा है कि development अच्छा हो रहा है, इसको continue रखना है, development को आगे बढ़ाना है, इस तरह की बाते लोग काइमरे पर कर रहे हैं। उसी तरह प्रदार मंत्री नरेंद्र मोदी का confidence भी है, उनकी body language, उनका relax mood ये सब बताता है, कि चुनाव किस दिशा में जाना है, वैसे भी तीसरे चरण को लेकर बीजेपी पूरी तरह से confident थी, क्योंकि जिन 93 सीटों पर आज voting हुई है, उसमें पिछले चुनाव में बीजेपी ने एक तरह से clean sweep जैसा ही किया था, आज इन सीटों पर voting हुई है, उनमें आपको 2019 का result बताता हूँ, इन 93 सीटों पर 2019 में क्या हुआ था, तीसरे चरण की जो 93 सीटे हैं, 93 सीट और इसका 2019 का result देखिए, 2019 में क्या हुआ था, इसमें बीजेपी ने 32 सीट जीती थी, 72 सीट और कॉंग्रेस को मात्र 4 सीट आई थी, 4 सीट जीती, ये हाल था, अगर आज के इंडी अलाइंस और NDA की तुलना की जाए, तो 2019 में अगर आप देखिएगा कि NDA का क्या हाल था भाई, तो NDA को 2019 में 93 सीटों में से 75 सीट आई थी, 75, और जो आज का इंडी अलाइंस है, उसको मात्र 8 सीट आई थी और अधर्स जो है, उनको 10 सीट गई, तो यानि ये वो फेज है तीसरा चरण, जो BJP के लिए मैसिव जीत दर्ज करना, और वहाँ मैसिव बड़ी संक्या में सीटे हासिल करने वाला है, अच्छा सिर्फ एक चुनाव की बात नहीं है, जिन 93 सीटों पर आज वोटिंग हुई है, उसमें पिछले तीन चुनाव से BJP ने अपनी ताकत लगातार बढ़ाई है, जबकि कॉंग्रेस का लगातार सफाया होता गया है, 2009 में बीजेपी के पास 93 में से 47 सीटे हुआ करती थी, जो कि 2014 में बढ़कर 66 हुई हैं और 2019 में बढ़कर 72 पर पहुँच गया है, जबकि कॉंग्रेस के पास इन 93 सीटों में से 2009 में 27 सीट होती थी, नरेंद्र मोदी का चेहरा आया तो घटकर 9 रह गई और 2019 में घटकर 4 होती अगर इन सीटों पर कॉंग्रेस के गिरावट का यही पैटर्न रहा तो 4 सीटे भी कॉंग्रेस के लिए बचाना मुश्किल हो जाएगा, अगर तीसरे चरण की 93 सीटों पर पिछले तीन चुनाव का वोट शेर देखें तो भी बीजेपी काफी मजबूत नजर आती है, इन्ही 93 सीटों पर अगर आप 93 सीट पर वोट शेर दिखाऊं, वोट शेर क्या कहता है भया, उससे भी बहुत कुछ पता चलता है, तो वोट शेर अगर आप देखेगा, 2009 का अगर आप देखेगा, 2009 में बीजेपी का वोट शेर आपको बता रहा हो, ये बीजेपी का, बीजेपी का वोट शेर 32.46 परसेंट था, 2014 में जब नरेंद्र मोदी के चहरे पर चुनाव लड़ा गया, तो ये 32 से 11 परसेंट बढ़कर सीधा 43.09 परसेंट पर पहुँच गया, और जब 2019 में 5 साल की एंटीन केंबेंसी थी, उसके बाब जूद ये 3 परसेंट और बढ़कर 46.9 परसेंट, मतलब अल्मोस 47 परसेंट पर पहुँच गया, ये बीजेपी ने गेन किया, और कॉंग्रेस का क्या हाल रहा भाई, कॉंग्रेस का भी आपको हाल दिखाता हो, कॉं 2019 में कॉंग्रेस घड कर करीब 25 परसेंट पर आ गए, तो कॉंग्रेस लगातार गिर रही है, और बीजेपी लगातार इन 93 सीटों पर बढ़ रही थी, और अभी भी लोग डेवलप्मेंट की बात कर रहे हैं, तो क्या इस तरफ जा रही हैं चीजें, वो अंदाजा लगता ह बीजेपी किस तरह से तीसरे चरण की सीटों पर मजबूत है, उसका अंदाजा इसी बात से लगाईए, कि ऐसी बहुत सीटे हैं जिने एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बार से बीजेपी जीत रही हैं, आपको आंकडे बताता हूं, तीसरा चरण 93 सीटों का है, जि बार से जीत रही है, बीजेपी का सबसे बड़ा गढ़ तो गुजरात है, गुजरात की सभी 26 सीटों पर आज वोट पड़ गए, गुजरात में बीजेपी के लिए कोई चैलेंज ही नहीं है, वहाँ पर 1998 से बीजेपी की सरकार है, 2022 के विदान सभा चुनाव में गुजरात में बीजेपी ने इतनी सीटे जीत ली थी जो गुजरात की इतियास में किसी पार्टी ने नहीं जीती, यानि गुजरात में एक तरफा मामला बताया जा रहा है, आज गुजरात में बड़े बड़े लोगों ने वोट डाला, यूपी की राजपाल आनंदी बेन पटेल ने एमदाबाद में वोटिंग की, क्रिकेटर रविंद्र जडेजा पहुचे थे अपनी पत्नी के साथ वोट डालने के लिए बीजेपी विधायक रिबाबा ने भी अपना वोट डाला, उद्योगपती गौता मडानी ने भी एमदाबाद में वोटिंग की है, गौता मडानी भी अपने परिवार के साथ वोटिंग आज करते वे वो नजर आए, गुजरात में लोगसभा की 26 सीटे हैं और दो चुनाफ से लगातार, सभी सीटे यहां पर बीजेपी जीत रही, इससे पहले भी गुजरात में जातर सीटे बीजेपी जीती थी, लेकिन जब प्रदान मं संत्री नरेंद्र मोदी की लहर हो तो विपक्षी भी घबरा जाते हैं, कि बहुत कुछ सीटे मिलेंगी या कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि 2014-2019 की लहर में विपक्ष का इतना बुरा हाल हो गया था, कि विपक्ष के बड़े-बड़े नेता अपना गड़ नहीं बचा पा आज अखिलेश यादव ने भी अपना वोट डाला, उनकी पतनी डिमपल यादव ने भी वोट कास्ट किया, दोनों ने सैफ़ाई में मतादिकार का प्रयोग किया, तीसरे चरण में अखिलेश के परिवार के तीन लोगों की सीटे थी, इनमें मैनपुरी से डिमपल पर समाजवादी पार्टी ने आरोप लगाया कि मुस्लिम वोटर्स को वोट डालने से रोका जा रहा, समाजवादी पार्टी ने आरोप लगाया कि आगरा कैंट में बूत नंबर 319 पर पुलिस मुस्लिम मतदाताओं को धमका कर वोट डालने से रोक रही है, इसी तरह से सम समाजवादी पार्टी ने आवला में भी वोटिंग में गड़बडी का आरोप लगा दिया। इस बात को लेकर पुलिस ने आपत्ती दर्ज कराई, पुलिस का कहना था कि बिना अनुमती ये सभी लोग बूत पर घूम रहे, काफी देर तक हंगामे का मौहल बना रहा, संबल में मतदान शांती के साथ हो गया, हो और फर्जी वोटिंग ना होने पाई, इसको लेकर पुलि पुलिस अधिकारियों ने लोगों को बुला कर समझाया भी, कि जिनका वोट है वोट बिना डरे वोट डाले, लेकिन अगर किसी ने फर्जी वोटिंग करने की कोशिश की, तो उनके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी, सुनिए एक बार मुस्लिम वोटर्स को लेकर इतना बवाल और हंगामा इसलिए हुआ क्योंकि तीसरे चरण की कई सीटों पर मुस्लिम वोटर्स का बड़ा प्रभाव है, जैसे संबल की बात कर रहा है, वहां करीम 9 लाक मुस्लिम वोटर्स है, बदायू में 3 लाक मुस्लिम वोटर्स है, आवला में करीब 3 लाक, आगरा में मुस्लिम वोटर्स पॉने 3 ल